यूपी के धरासू से एक शर्मसार करने वाली खबर सामने आ रही है। बता दें, यहां एक नाबालिग से दो बच्चों के पिता ने दुष्कर्म किए जाने का मामला सामने आया है। इस मामले में धरासू पुलिस ने बड़कोट निवासी एक व्यक्ति को गिरफ्तार कर लिया है। जानकारी के मुताबिक आरोपी न केवल शादीशुदा था बल्कि दो बच्चों का पिता भी है। धरासू के थानाध्यक्ष कमल कुमार ने बताया कि आरोपी बड़कोट में एक होटल में नौकरी करता है। आरोप है कि उसने नाबालिग लड़की को Facebook और Instagram के जरिए दोस्ती कर अपने जाल में फंसाया। दोनों के बीच करीब एक साल पहले से दोस्ती थी। वहीं बीती इक्कीस मई को आरोपी नाबालिग को भगा ले गया। इस बीच दो दिन तक जब नाबालिग घर नहीं लौटी तो बाईस मई को उसके परिजनों ने धरासू थाने में उसकी गुमशुदगी दर्ज कराई, जिसके बाद तेईस मई को थाना धरासू पुलिस ने आरोपी को नाबालिग के साथ एक होटल से गिरफ्तार कर लिया। वहीं दूसरी ओर सीतापुर में शादी के सोलह दिन बाद एक युवक ने घर में जमकर हंगामा खड़ा कर दिया। युवक का गांव की ही किसी लड़की से प्रेम प्रसंग चल रहा था, लेकिन इसी बीच युवक की कहीं और शादी हो गई। शादी के बाद युवक दुल्हन को घर ले आया। बता दें, युवक की शादी चार मई को हुई थी, लेकिन कुछ दिन बाद ही युवक बीस मई को गांव की एक नाबालिग लड़की को भगा ले गया और मंदिर में जाकर शादी कर ली। वहीं नाबालिग लड़की के घर वाले भी लड़के के तलाश में जुट गए और युवक के खिलाफ थाने में रिपोर्ट दर्ज करा दी। इस बीच युवक की पत्नी ने अपने पति और उसकी प्रेमिका को रामगढ़ चौराहे में एक साथ देख लिया, जहां युवक की पत्नी ने जमकर हंगामा किया, जिसके बाद पुलिस ने नाबालिग और उसके शादीशुदा प्रेमी को हिरासत में ले लिया है। वहीं कोतवाल मिश्रिक जितेंद्र ओझा ने बताया कि दोनों को थाने ले जाकर पूछताछ की जा रही है। पूछताछ के बाद ही आगे की कार्रवाई की जाएगी।